नमस्कार, Capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। आज यूपी की जनता को बड़ी सौगात मिली है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के Kushinagar Airport के उद्घाटन के बाद अब यहां से नियमित रूप से पहली उड़ान शुरू हुई। uttar Pradesh का ये तीसरा फंक्शनल इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, तो पहली उड़ान बेहद यादगार और शानदार रही। देखिए। uttar Pradesh को एक के बाद एक नए एयरपोर्ट की सौगात मिल रही है। uttar Pradesh की जनता का राह अब आसान हो गया है। uttar Pradesh के Kushinagar अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट से घरेलू उड़ान शुरू हो गई है। PM Modi ने इससे पहले 20 अक्टूबर को Kushinagar International Airport का उद्घाटन किया था और अब ये एयरपोर्ट फंक्शनल हो गया है। एयरपोर्ट से दिल्ली उड़ान SpiceJet की एयरलाइंस ने भरी। SpiceJet की फ्लाइट दिल्ली से शुक्रवार दोपहर 12 बजे उड़ान भरकर दोपहर बाद एक बजकर पैंतीस मिनट पर Kushinagar अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर पहुंची। 20 मिनट ठहरने के बाद वही फ्लाइट एक बजकर पचपन मिनट पर Kushinagar से दिल्ली के लिए उड़ी। इन दोनों तरफ से आने और जाने वाले यात्रियों को चंदन टीका लगाकर स्वागत किया गया। इस दौरान केक भी काटा गया, तो वहीं अथॉरिटी की तरफ से वाटर कैनन सल्यूट यानी कि जल सलामी दी गई। Kushinagar मुंबई के बीच फ्लाइट हफ्ते में 3 दिन सोमवार, बुधवार और शुक्रवार के लिए होगी। 18 दिसंबर को मुंबई से SpiceJet की Kushinagar के लिए पहली फ्लाइट बारह बजकर दस मिनट से उड़ान भरकर दोपहर बाद दो बजकर पच्चीस मिनट बजे पहुंचेगी। तो Kushinagar से मुंबई की वापसी उड़ान दोपहर बाद 3 बजे से होगी। वापसी की फ्लाइट शाम पांच बजकर पैंतीस मिनट में मुंबई पहुंचेगी। Kushinagar और मुंबई के बीच उड़ान की सुविधा सप्ताह में 3 दिन मंगलवार, गुरुवार, शनिवार को उपलब्ध होगी। Kushinagar Airport प्रदेश का तीसरा फंक्शनल इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, जो रनवे के मामले में प्रदेश में फिलहाल सबसे बड़ा है। Kushinagar से सीधी उड़ानों के लिए सिंगापुर, इंडोनेशिया, वियतनाम, चीन, कंबोडिया, श्रीलंका समेत 2 दर्जन देशों की अधिकृत एजेंसियां सर्वे कर रही हैं, जिसमें श्रीलंका, वियतनाम और सिंगापुर की एयरपोर्ट अथॉरिटी ने हरी झंडी भी दे दी है। उम्मीद की जा रही है कि नए साल से पहले ही अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों का शेड्यूल भी जारी हो जाएगा और जनवरी महीने से अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें भी नियमित हो जाएगी। Kushinagar Airport के इतिहास की बात करें तो इसका इतिहास 26 साल पुराना है। अंग्रेजों के जमाने में Kushinagar हवाई पट्टी का निर्माण हुआ था, जिसे 1995 में मायावती की सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट बनाने की मंजूरी दी थी। तत्कालीन केंद्रीय नागर विमानन मंत्री गुलाम नबी आजाद और तत्कालीन राज्यपाल मोतीलाल वोरा ने टर्मिनल बिल्डिंग का भूमि पूजन भी कर दिया था। हालांकि इसके बाद इस पर काम में कोई तेजी नहीं आई। बीच में 2007 से 2012 तक मायावती भी सत्ता में रही, लेकिन उन्होंने भी इसे लेकर ज्यादा रुचि नहीं दिखाई, पर काम पूरा बीजेपी की सरकार में हुआ। तो बहुत जल्द इस एयरपोर्ट का काम पूरा हुआ है और अब सेवा भी शुरू की जा चुकी है, जिससे यूपी की जनता को काफी सुविधा मिलेगी। एक के बाद एक यूपी में बीजेपी की सरकार ने बड़ी सौगात देकर ये काम करके दिखाया कि जो किसी ने कभी सोचा नहीं था। और अब Jewar Airport की सौगात भी मिल चुकी है, जिसे 2024 में पूरा कर लिया जाएगा। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।